हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं suresh kumar sharma और एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल पर। यदि आप कोई बड़ा बिजनेस करते हैं या फिर आप कोई सरकारी नौकरी करते हैं तब तो आपको बुढ़ापे में पेंशन की टेंशन नहीं होगी। लेकिन यदि आप कोई सरकारी नौकरी नहीं करते हैं या फिर आप कोई बड़ा बिजनेस भी नहीं करते हैं, आपके पास लाखों रुपया नहीं है, तब आपको बुढ़ापे में पेंशन की टेंशन ज़रूर होगी। तो यदि आप भी बुढ़ापे में पेंशन को लेकर टेंशन में हैं तो अब आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाले हैं भारत सरकार की एक ऐसी योजना के बारे में जिस योजना के अंदर आप हर महीने दो सौ दस रुपये जमा करेंगे तो आपको साठ साल की उम्र के बाद पाँच हज़ार रुपये गारंटेड पेंशन मिलना स्टार्ट हो जाएगी। हम बात कर रहे हैं atal pension yojana की। Atal pension yojana यानी कि APY एक सामाजिक सुरक्षा योजना है जिसे केंद्र सरकार ने दो हज़ार पंद्रह में लॉन्च किया था। Atal pension yojana की खास बात यह है कि इसकी शुरुआत असंगठित क्षेत्रों के लोगों को ध्यान में रखकर की गई थी, जो कि अपनी छोटी सी पूंजी लगाकर ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमा सकें। Atal pension yojana की एक और ख़ास बात यह है कि इस योजना में खाता खोलने के लिए कई सारे बड़े बैंकों के अंदर सुविधा दी जाती है। Atal pension yojana के अंदर पैसा यदि आप इन्वेस्ट करते हैं तो इसके अंदर आपको टैक्स में भी छूट दी जाती है। Atal pension yojana के अंदर कोई भी अठारह साल से लेकर चालीस साल तक का व्यक्ति अपना खाता खोल सकता है और उसे अपनी साठ साल की उम्र तक हर महीने या तीन महीने में या छः महीने में किस्त से पैसा जमा करना होता है और जब उसकी उम्र साठ साल हो जाती है तब उसकी पेंशन इसमें लगा दी जाती है। आइए आपको चार्ट के माध्यम से समझाते हैं कि अठारह साल से लेकर उनतालीस साल तक की उम्र के किस किस व्यक्ति को कितना कितना पैसा इसमें इन्वेस्ट करना होगा और उसको कितनी पेंशन साठ साल की उम्र के बाद लगेगी। तो यहाँ पर आप स्क्रीन पर एक चार्ट देख रहे हैं। इस चार्ट के अंदर आप देख सकते हैं कि यदि कोई भी व्यक्ति अठारह साल का व्यक्ति है और वो इस Atal pension yojana के अंदर अपने पैसा इन्वेस्ट करता है पेंशन प्लान लेने के लिए, तब उसे बयालीस साल तक ये पैसा जमा करना होगा। वो हर महीने जमा कर सकता है, तीन महीने में जमा कर सकता है, छः महीने में जमा कर सकता है। यदि कोई भी अठारह साल का व्यक्ति बयालीस साल तक हर महीने दो सौ दस रुपये जमा करता है तो जब उसकी उम्र साठ साल की हो जाएगी तो उसे साठ साल के बाद हर महीने पाँच हज़ार रुपये गारंटेड पेंशन मिलना स्टार्ट हो जाएगी। अब यदि यही अठारह साल का व्यक्ति हर महीने बयालीस रुपये जमा करता है अपनी साठ साल की उम्र तक, तब इसे एक हज़ार रुपये साठ साल की उम्र पूरी होने के बाद हर महीने पेंशन मिलना शुरू हो जाएगी। और यही अठारह साल का व्यक्ति यदि हर महीने चौरासी रुपये जमा करता है तब इसे साठ साल के बाद दो हज़ार रुपये पेंशन मिलना शुरू हो जाएगी।
यदि यही अठारह साल का व्यक्ति एक सौ छब्बीस रुपये हर महीने जमा करता है, तब इसे तीन हज़ार रुपये पेंशन मिलना साठ साल की उम्र के बाद शुरू हो जाएगी। और यदि एक सौ अड़सठ रुपये हर महीने जमा करता है यही अठारह साल का व्यक्ति, तो इसे चार हज़ार रुपये पेंशन मिलना शुरू हो जाएगी साठ साल की उम्र के बाद। और दो सौ दस रुपये यदि हर महीने जमा करता है आज से कोई भी अठारह साल का व्यक्ति साठ साल की उम्र तक, तब इसे पाँच हज़ार रुपये गारंटेड पेंशन मिलना शुरू हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं अठारह साल से लेकर उनतालीस साल तक के व्यक्ति का पूरा चार्ट यहाँ पर दिया गया है। उस हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि आपको मंथली कितना पैसा भरना है और तीन महीने में कितना भरना है और छः महीने में कितना भरना है। यदि आप एक हज़ार से लेकर पाँच हज़ार तक के बीच की पेंशन गारंटेड इस अटल पेंशन योजना के तहत लेना चाहते हैं तो। अब यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर आप मानकर चलिए कि आपकी आज एज 25 साल की है और आप 25 साल की एज में आप छिहत्तर रुपये हर महीने जमा करते हैं साठ साल की उम्र तक, तब आपको 35 साल तक ये पैसा जमा करना होगा और आपको 60 साल की एज के बाद एक हज़ार रुपये पेंशन मिलना शुरू हो जाएगी। और यदि आपकी एज 25 साल की है और आप तीन सौ छिहत्तर रुपये हर महीने जमा करते हैं, तब आपको 60 साल की उम्र के बाद यानी कि 35 साल भरने के बाद आपको पाँच हज़ार रुपये गारंटेड पेंशन मिलना शुरू हो जाएगी। अब सवाल ये आता है कि इस स्कीम को कौन-कौन व्यक्ति ले सकता है। तो आपको बता दें कि इस योजना के नियमों के मुताबिक इस ऐसे लोग जो इनकम टैक्स के दायरे में आते हैं वो इस योजना को नहीं ले सकते हैं और इस योजना में वो लोग भी शामिल नहीं हो सकते हैं जो केंद्र और राज्य सरकार के कर्मचारी हों। इसका फ़ायदा वो लोग भी नहीं ले सकते हैं जो पहले से ही ईपीएफ और ईपीएस जैसी योजनाओं का लाभ उठा रहे हों। तो ऐसे व्यक्ति इस अटल पेंशन योजना में हिस्सा नहीं ले सकते हैं। अब आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा, यदि कोई भी व्यक्ति आज इस अटल पेंशन योजना को लेता है और उसकी 60 साल से पहले डेथ हो जाती है तब उसका क्या होगा। तो आपको बता दें कि यदि कोई भी व्यक्ति आज इस अटल पेंशन योजना को लेता है और 60 साल से पहले उसकी डेथ हो जाती है तो उसकी वाइफ को पेंशन मिलना शुरू हो जाएगी। और यदि उसकी वाइफ की भी यानी कि उसके नॉमिनी की भी डेथ हो जाती है तो उसके नॉमिनी का जो नॉमिनी होगा उसको सारा पैसा दे दिया जाएगा। और ये जो सारा पैसा दिया जाएगा ये बिल्कुल विद इंटरेस्ट के साथ दिया जाएगा, लेकिन सरकार जो भी अपना इसमें कंट्रीब्यूट करेगी उस कंट्रीब्यूशन का पैसा थोड़ा सा वो काट लेगी। और यदि कोई भी व्यक्ति 60 साल से पहले इस अटल पेंशन योजना को बंद करना चाहता है तो वो बंद कर सकता है, अपना पैसा वो वापस भी ले सकता है। तो फ्रेंड्स, यदि आप भी चाहते हैं कि आपकी 60 साल के बाद पेंशन लगना शुरू हो जाए तो आप इस अटल पेंशन योजना को, जो कि केंद्र सरकार के द्वारा चलाई गई योजना है, इस योजना में अपना अकाउंट खुलवाकर इसमें अपना पैसा हर महीने, तीन महीने या छः महीने में इन्वेस्ट कर सकते हैं, ताकि आपकी भी साठ साल की एज के बाद आपको कुछ पेंशन मिलना शुरू हो जाए।
आई होप फ्रेंड ये वीडियो आपके लिए जरूर हेल्पफुल रहा होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था तो नीचे रेड वाले सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब के लिए सब्सक्राइब किया होता तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं आपसे ऐसी किसी बेहतरीन जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।